जिन भाई बहनों को दमा, अस्थमा, कफ, कोल्ड, बार बार खाँसी होती है, कई बार देखने में आया कि श्वास नली में सूजन हो जाती है, श्वास खिंच खिंच के आने लगता है, व्यक्ति सो नहीं सकता, बैठने के बाद ही श्वास लेता है। तो ऐसी सभी अवस्थाओं में श्वास नली के सूजन को उतारने के लिए, गले को फ्रेश करने के लिए या फेफड़ों में कोई भी किसी प्रकार का कफ जमा हो गया है, उन सभी रोगों को दूर करने में समर्थ है ये Dambel. Tylophora Indica इसका बोटनिकल नाम है और वैसे इसको Dambel कहते हैं। इसका एक पत्ता लेंगे और धोने के बाद उसका रोल बनाएंगे और रोल बना करके उसको मुख में रखकर धीरे धीरे पान की तरह चबाते हैं, जैसे पान खा रहे हों, और हल्का हल्का रस उसको अंदर ले जाते हैं। धीरे धीरे जैसे रस अंदर जाएगा तो कई बार देखने में आया कई भाई बहनों को कफ की उल्टी हो जाती है और उस उल्टी में इतना कफ निकलता, आदमी सोचता है शायद मेरे अंदर इतना कफ भरा हुआ है, वो सोच नहीं सकता, लेकिन वो अंदर ही होता है। जो मैं बता रहा था आपसे, कफ की आवाज़ आने लगती है, सीटी सी बजने लगती है। कई बार छोटे बच्चों को भी होता है। यदि छोटे बच्चे जो माँ का दूध पीते हैं उनको भी नमूनिया हो जाता है, डॉक्टर को इंजेक्शन लगाते हैं, छोटी सी अवस्था में दो चार महीने का बच्चा है तो इंजेक्शन कैसे उसको सहन करेगा। तो ऐसी अवस्था में हम इस पत्ते को उसकी माता जी को खिलाते हैं। उसकी माता प्रातःकाल सुबह तीन दिन तक लगातार इस पत्ते का सेवन करे, धीरे धीरे चबा कर खाए तो वो दूध में मिक्स होकर के और बच्चे के पास जाएगा और बच्चे का जो ये प्रॉब्लम है, ये रोग है, जो नमूनिया कहते हैं इसे, कफ बढ़ जाता है ऐसी सभी अवस्थाओं में, तो वो बच्चे का कफ दूर हो जाएगा। तो ये अपने आप में लता अनमोल है, इसका कोई मोल नहीं होता। कई प्लांट ऐसे होते हैं जो जीवनी शक्ति से भरपूर हैं और हमें जीवन प्रदान करते हैं। ये हर जगह पाई जाती है। मैं कई बार देखता हूँ, जब जंगलों में जाता हूँ तो वहाँ पर भी खड़ी होती है, क्योंकि परमात्मा ने ऐसी ऐसी चीज़ें उत्पन्न की हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत उपयोगी है, लेकिन हमने उनको छोड़ दिया। प्राचीन जो हमारी माताएं और दादियाँ बहनें होती थी, वे सभी Ayurveda की शिक्षा से ओतप्रोत होती थी। अगर हल्दी हमारे घरों में होती है, कहीं चोट लग जाए तो दादी कहा करती थी कि हल्दी लगाओ, खाँसी हो गया तो बोले हल्दी का सेवन करो। तो कहीं ना कहीं हमारे घरों में ऐसी औषधियाँ होती थी और हम उनसे सबसे परिचित होते थे। लेकिन धीरे धीरे बहनों ने इन सब चीज़ों को छोड़ दिया और आज हम केवल मेडिकल साइंस पर निर्भर हो गए। तो मैं चाहूँगा, हमारा एक मिशन है कि हम हर भारतीय को जड़ी बूटी के बारे में बताएं। जहाँ भी आपके पास में कोई जड़ी बूटी खड़ी है तो उसका हम प्रयोग कर सकते हैं। तो उनमें से एक जड़ी बूटी है Dambel, Tylophora Indica इसका एक नाम है। तो आप इसका प्रयोग करते हुए अपने आप को हेल्दी और स्वस्थ बना सकते हैं, दमा अस्थमा से अपने आप को निरोग कर सकते हैं।